नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एमएसएससी नोट्स में। तो कैसी है एमएस आर्मी? जल्दी से आइए, कमेंट करिए, आवाज आ रही है सभी लोगों को? जल्दी से सब लोग आ जाओ भाई, सीटेट का पेपर डिस्कस करने वाले हैं हम लोग। कैसा रहा पेपर पहले सब लोग मुझे कमेंट करके बता दीजिए। आशा है सभी लोगों का बहुत अच्छा रहा होगा, बहुत अच्छा। नोटिफिकेशन भी आ गई होगी आप लोगों के पास। तो पेपर शुरू करते हैं। पेपर शुरू करने से एक बार सब लोग पहले शेयर कर दो और बताओ कमेंट करके कि कैसा रहा एग्जाम आज आप लोग का। जल्दी से सभी लोग बताएं कैसा रहा एग्जाम, सब लोग जल्दी से बताओ। बहुत बढ़िया, तो शुरू करते हैं फिर आज की क्लास। और क्लास में पहले शुरू करेंगे, आज मैं पैसेज से शुरू कर रहा हूं। पैसेज के बाद पेडागॉजी के कुछ क्वेश्चन देखेंगे। हेलो भैया नमस्कार, जय हिंद, एकदम बढ़िया। आज अभी मैं हिंदी से शुरुआत कर रहा हूं, ठीक है। तो जल्दी से समय खराब नहीं करेंगे क्योंकि आप लोग का हो सकता हो दूसरा पेपर भी हो, इस वजह से शुरू करते हैं, ठीक। तो देखो पैसेज हमारा देखिएगा कि यह नहीं भूलना चाहिए कि हमारा जो व्यवहार होता है उसी के अनुसार फल भी मिलता है। जो समाज और संवेदना की नीति मूलक स्थापनाओं को अपने व्यवहार का हिस्सा बनाता है वह शांति पाने का हकदार होता है, ठीक है। तो पहले तो आइए क्वेश्चन पे चलते हैं, फिर पैसेज में क्वेश्चन खोजने की कोशिश करते रहेंगे, ठीक है। तो क्वेश्चन पे चलते हैं। तो प्रश्न है अपना पराया, ये हमारा व्याकरण का प्रश्न है, बहुत ही सरल सा है पहला, है ना। हाँ, यहां पर देखिए अपना पराया कौन सा समास हो जाएगा। आप लोग कमेंट बहुत तेजी से करना है। बहुत अच्छा, मजा आ गया पेपर में। चलिए बहुत बढ़िया, बहुत सुंदर। एक बार सभी लोग जबरदस्त तरीके से आ जाओ, बहुत अच्छा। यहां पर जो पहला क्वेश्चन है उसमें है अपना पराया। तो यहां पर जो अपना पराया है पूछा है कि इसमें कौन सा समास है, ठीक है। तो जब इसमें समास पूछेंगे तो यहां पर कौन सा हो जाएगा, द्वंद्व समास, अपना और पराया या अपना या पराया, ऐसा करके। अगला क्वेश्चन देखिएगा, हमें किसके अनुसार फल मिलता है। तो हमें किसके अनुसार फल मिलता है, तो यहां पर देखिए पैसेज में क्या लिखा है कि यह यह नहीं भूलना चाहिए कि हमारा जो व्यवहार होता है उसी के अनुसार फल मिलता है। यानी किसके अनुसार फल मिलता है, यहां पर लिखा हुआ है व्यवहार। तो उत्तर क्या मिला हमें, हमें किसके अनुसार फल मिलता है, तो हमारा उत्तर क्या मिला, ऑप्शन नंबर सी यहां पर सही हो जाएगा, व्यवहार के अनुसार, ठीक है। हमें किसके अनुसार फल मिलता है, व्यवहार के अनुसार मिलता है। शांति को कहां पाया जा सकता है, ध्यान से देखिए, शांति को कहां पाया जा सकता है। अगर हम लोग ऑप्शन देखें तो धर्म स्वयं में, परिवार में, समाज में। तो समाज में, परिवार में और धर्म में शांति नहीं मिलती, शांति खुद के अंदर मिलती है। ये कॉमन सेंस वाले प्रश्न भी है, लेकिन इसको हम लोग पैसेज में अगर देखने की कोशिश करें तो मैंने पैसेज देखा है तो सबसे नीचे देखिए कहां पर लिखा है, यहां पर देखिए सबसे नीचे कि महसूस होने लगेगा कि जिस शांति के लिए हम भटक रहे हैं वह कहीं और नहीं हमारे अंदर ही है। यहां देखिए जिस जिस शांति के लिए हम भटक रहे हैं वे कहीं और नहीं हमारे अंदर ही है। तो इसका उत्तर हमें कौन सा मिल जाएगा, शांति हमारे स्वयं में मिलेगी, ऑप्शन नंबर दूसरा। बोलो सही है। आ जाओ मिलाते चलिएगा आप सब। देखिएगा अगला प्रश्न देखिए, इनमें से किसे गांधी जी ने अपना लक्ष्य नहीं बनाया है? यहां से देखिएगा, इसमें प्रश्न पूछा है कि इनमें से किसमें गांधी जी ने अपना लक्ष्य नहीं बनाया है। तो गुलामों से आजादी, गुलामी से आजादी, तो गुलामी से आजादी इनका लक्ष्य था, मनुष्यता की सेवा इनका लक्ष्य था, विवेक से मित्रता इनका लक्ष्य था। जो नहीं था वे क्या था? गुलामों से आजादी। गुलामों मतलब भारतीय तो उस समय गुलाम थे, तो भारतीयों से आजादी थोड़ी चाह रहे थे। तो आंसर हमारा मिला ऑप्शन नंबर पहले के साथ। ठीक है, आगे देखें, सब लोग मिलाते चलना है। अगला देखिएगा, यहाँ पे क्वेश्चन नंबर कितने हो गए? चौरानवे हो गए है ना। चलिए अगले प्रश्न पे चलेंगे, चौरानवे के बाद पंचानवे पर। देखो भैया पंचानवे नंबर क्या कह रहा है, अनुच्छेद के अनुसार किसे अपने व्यवहार का हिस्सा बनाना चाहिए। देखो इसमें अगर हम पैसेज ना भी पढ़े तब भी कॉमन सेंस से अहंकार और विवेक की परिभाषा को ऐसा नहीं है। गुरु नानक देव की शिक्षाएं सत्य और असत्य की परिभाषा ऐसा नहीं है। समाज और संवेदनाओं की नैतिक मूल्य, तो यहां पर यह उत्तर हमें वैसे भी सही लग रहा है कि केवल किसी एक की शिक्षा को हम लोग अपना क्या बना सकते हैं, व्यवहार नहीं बना सकते। इसको हम लोग पैसेज में भी खोजने की कोशिश करेंगे तो इसका उत्तर हमें पैसेज में भी मिल जाएगा। ठीक है, इसका उत्तर हमें पैसेज में भी मिल जाएगा। ठीक है, चलिए आगे चले। हाँ देखिए यहां पर क्यों, क्योंकि यहां पर देखिए यहां पर कितने लोगों का नाम है, महावीर, बुद्ध, क्राइस्ट, नानक, गांधी, तो यहां पर किसी एक की बात ही नहीं थी। आते हैं क्वेश्चन नंबर छियानवे पे, 96 देखिएगा, गांधी जी विश्व नेता क्यों बने? गांधी जी विश्व नेता क्यों बने? क्योंकि उन्हें उन्होंने सत्याग्रह किया, क्या ये केवल कारण था? नहीं। वे स्वतंत्रता आंदोलन के नेता थे केवल ये, वे अनुशासन प्रिय थे केवल इसलिए नहीं, सभी के प्रति उनका समान दृष्टि व व्यवहार था। ये पैसेज के अनुसार हमारा सही मिलेगा, आंसर मिलेगा पहले नंबर में। बोलो सही है? क्लीन नहीं दिख रहा है, मैं काफी साफ कर रहा हूं, जूम करने की कोशिश कर रहा हूं। देखो पेपर है इस वजह से ऐसा दिख रहा है, ठीक है। और सभी लोग पहले शेयर कर दें, सभी लोग पहले लाइक करो। अभी भी आप में से बहुत सारे लोगों ने लाइक नहीं किया है, सभी लोगों को शेयर करें। सीटेट का जो पेपर हुआ है उसका पूरा एनालिसिस है ये। महावीर, बुद्ध, क्राइस्ट, नानक और गांधी जी ने क्या समानता है? सभी क्या करते हैं, मानव कल्याण के लिए काम करते हैं, ठीक है। सब में क्या समानता है कि सभी मानव कल्याण के लिए काम करते हैं। इसमें पहला नंबर सही है। कौन सा शब्द इनमें से भिन्न है? यहां पर देखिएगा नाइनटी, नाइनटी एट देखिए, पूछा इनमें से कौन सा भिन्न है, 98 नंबर जल्दी से देखें, इनमें से पूछा है कौन सा भिन्न है। वीरता, मित्रता, मनुष्यता, मित्र, सब में अंतिम में ता प्रत्यय जुड़ा हुआ है, इसमें नहीं है, तो ये हमारा क्या हो गया, भिन्न हो गया। हमें आंसर मिला चौथे नंबर पे, ठीक है। आगे देखें अगला प्रश्न 99, सही शब्द चुनना है, किसके प्रति डैश दृष्टि का भाव और व्यवहार होना चाहिए? तो यहां पर देखिए सबके प्रति कैसा होना चाहिए, समान दृष्टि, यहां पर समान सही है, अलौकिक, सामान्य और भिन्न ये ऐसा नहीं होगा, यहाँ पे समान दृष्टि का भाव और व्यवहार होना चाहिए, ठीक है, समान दृष्टि।
ठीक है, तो आंसर मिला हमें ऑप्शन नंबर सी में। देखिए पैसेज में भी खोजने की कोशिश करेंगे तो हमें पैसेज में भी मिल जाएगा। यहां पर देखिए, यहां पर देखिए पैसेज में अगर खोजने की कोशिश करें तो कहां दिख रहा है, सबके प्रति समान दृष्टि का व्यवहार होना चाहिए, भाव होना चाहिए। देखिए कहां लिखा हुआ है पैसेज में, जल्दी से देखिए, जल्दी जल्दी जल्दी, देखा कहीं पे? हाँ, समय कम है। यहां पर देखिए सबके प्रति समान, तो यहां पर दिखा सबके प्रति समान दृष्टि का ही भाव, तो यहां पे आंसर क्या मिला, समान। चलें आगे अगले प्रश्न पे। अगला प्रश्न देखते हैं क्वेश्चन नंबर हंड्रेड पे। तो क्वेश्चन नंबर सौ हमें यहां मिलेगा, भ्रष्टाचार का संधि विच्छेद करेंगे। ये यहां पर देखिए आते हैं, देखिए निन्यानवे तक हमारा वो वाला था, उसके बाद सौ नंबर से हमें मिलेगा ये पद्य वाला। यहां से पद्य वाला देखना है, पेपर मस्त था, बढ़िया था, बहुत बढ़िया। यहां पर पद्य देखिए, देशवासियों सुनो, देश को नमन करो, देश ही आधार है, प्यार देश से करो, लड़ रहे हो आज क्यों छोटी छोटी बात पर, देश हित को भूलकर प्रांत भाषा जात पर, मिटा के भेदभाव को देश से सुदृढ़ करो। भ्रष्टाचार की लहर उठ रही नगर नगर, घोर अंधकार को में सूझती नहीं डगर, ज्योति नीति धर्म की आज तुम प्रखर करो, देश आज रो रहा देश को रुदन सुनो, बांट दर्द देश का मित्र देश के बनो, प्रेम के पीयूष से द्वेष का समन करो। चलो तो ये था पैसेज। आइए जल्दी से भ्रष्टाचार यानी भ्रष्ट प्लस आचार्य, ठीक है, हमें मिला इसका संधि विच्छेद चौथा नंबर। आइए एक सौ एक नंबर, कविता के अनुसार देश को सुदृढ़ किया जा सकता है तो कैसे? तो यहाँ पर बात क्या हो रहा है कि जो भेदभाव है, जो भाषा के आधार है, जाति के आधार पर जो भेदभाव है, उनको दूर करना है और समस्त भेदभाव को दूर कर कर, ठीक है, जितने प्रकार के भेदभाव हैं उनको दूर कर कर देश को सुदृढ़ किया जा सकता है। ठीक है, ये भी सही था। आइए एक सौ दो नंबर देखते हैं। तो क्वेश्चन नंबर एक सौ दो देखिएगा, कविता में नीति धर्म की ज्योति प्रखर करने के लिए क्या कहा गया है? कविता में नीति धर्म की ज्योति प्रखर करने के लिए क्या कहा गया है? भ्रष्टाचार को दूर किया जा सके, देश को प्रेम किया जा सके, देश का दर्द बांटा जा सके, आपसी भेदभाव दूर किया जा सके। तो इसमें से देखते हैं यहां पर नीति धर्म की ज्योति प्रखर करने के लिए क्या कहा है, यहां पर देखिए, आइए पैसेज में यहां पर पढ़िए और जल्दी से देखिएगा यहां पर क्या कहा है ज्योति के लिए। जहां से देखिएगा यहां पर भ्रष्टाचार की लहर उठ रही नगर नगर, यहां पे भ्रष्टाचार की बात कर रहा है, घोर अंधकार में सूझती नहीं डगर, ज्योति नीति धर्म की आज तुम प्रखर करो। ठीक है, तो किसके लिए? भ्रष्टाचार के लिए। ठीक है, तो यहां पर उत्तर क्या मिल जाएगा हमें एक सौ एक नंबर में, ध्यान से देखिए, तो यहां पर भ्रष्टाचार को दूर करने के लिए बात किया जा रहा है। ठीक है, तो यहाँ पे उत्तर क्या मिलेगा? ऑप्शन नंबर पहला, इसका सही आंसर क्या मिलेगा? ऑप्शन नंबर पहले के साथ। ठीक है, भ्रष्टाचार को दूर किया जा सके। आगे देखिएगा अगला देश आज रो रहा है तो क्यों रो रहा है भाई? जल्दी से देखिए, देश में बाढ़ आई है ऐसा कुछ नहीं, देश में शांति का वातावरण है, शांति होता तो रोता का है, देश में अशांति का देश के नागरिक रो रहे हैं ऐसा नहीं है। आंसर मिला हमें ऑप्शन नंबर तीसरे पे। कभी कभी सारे ऑप्शंस पढ़ने के बाद भी हमें उत्तर डायरेक्टली मिल जाता है। तो आंसर क्या मिला हमें? ऑप्शन नंबर तीसरे के साथ। बहुत ही तेजी से डायरेक्टली मुझे पेपर मिला है, मैं डायरेक्टली प्रश्न सॉल्व कर रहा हूं, यहाँ पे पेपर सॉल्व कर रहा हूं आप लोग के सामने। जैसा कि अपठित गद्यांश पद्यांश की बात है, मैं भी डायरेक्ट पेपर सॉल्व कर रहा हूं आप लोगों के लिए। बिल्कुल ध्यान से देखिए, और पेपर उम्मीद है कि सब लोग का बहुत अच्छा गया होगा। द्वेष का शमन किया जा सकता है शासन के द्वारा, नीति के द्वारा, धर्म के द्वारा, प्रेम के द्वारा। तो वहां पे आपने देखा है कि शमन करेंगे द्वेष का कैसा? प्रेम से, ठीक है। यहां पर पैसेज में अगर देखें, यहां पर क्या कह रहा था पैसेज, यहां पर ध्यान से देखिए, यहां पे प्रेम की पीयूष से द्वेष का शमन करो, प्रेम की पीयूष से, तो प्रेम यहां पर उत्तर सही है। बोलो सही है कि नहीं है? चलिए पैसेज में डायरेक्टली उत्तर दिया गया है, और ये बात ये बात मान के चलो कि पैसेज में मैंने जितने भी प्रश्न बताए आपके एकदम सटीक है, ठीक है। अगर आपने यही उत्तर लगाया तो एकदम करेक्ट है, ठीक है। आगे देखिएगा पीयूष का विलोम क्या होता है। तो पीयूष का मतलब क्या होता है भैया? पीयूष का अर्थ होता है अमृत, ठीक है। पीयूष का अर्थ क्या होता है? पीयूष का मतलब होता है अमृत, और इस अमृत का मतलब अगर विलोम निकालेंगे तो अमृत का विलोम क्या होता है? विष। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर पहला। इसका अर्थ होता है अमृत, जो चौथा नंबर होगा वहां पे नहीं होगा, ठीक है। तो ये हो गए हमारे पैसेज। पंद्रह नंबर का मैंने पैसेज बता दिया आप लोगों का। उम्मीद है कि आपने पंद्रह में से एक भी नंबर गलत नहीं करके आए होंगे। बहुत ही सरल पैसेज, ये मान सकते हैं सबसे सरल पैसेज आया हुआ है। दोनों पैसेज बहुत सरल थे, बहुत ज्यादा सरल थे, यानी पंद्रह नंबर का पंद्रह नंबर आपको लेके आना चाहिए था। अगर नहीं लिए हो तो इसमें आपकी गलती है यहां पर। अब आते हैं हम लोग पेडागॉजी के क्वेश्चंस पर। सभी लोग ध्यान से देखें, पेडागॉजी देखो भाई, देखो पेडागॉजी में अभी देख रहा हूं कुछ क्वेश्चंस ऐसा होगा, अगर मुझे कहीं भी अगर संदेह होगा तो मैं उसको स्किप करूंगा, बाद में बताऊंगा, ठीक है। तो ध्यान से देखिए, पेपर सबका कैसा रहा भैया? जल्दी से आ जाओ सब लोग, बहुत बढ़िया। चलो सब लोग पहले लाइक का बटन दबाइए तुरंत, सभी लोग तुरंत लाइक करिए और ध्यान से देखते चलिए। यहां पर द्विभाषिकता और डैश उपलब्धियों का गहरा सकारात्मक संबंध है। तो द्विभाषिकता और यहां पर चारों ऑप्शन को अगर देखा जाए तो वैज्ञानिक, व्यवसायिक और विद्युत या, या विद्युत, इसका मतलब इन तीनों का मैच नहीं कर रहा है इसके साथ, इसका मतलब मैच करेगा साहित्य के साथ। तो हमारे लिए यहां पर उत्तर मिलेगा ऑप्शन नंबर चौथा। बाकी यहां पर चारों मैच नहीं कर रहे हैं। आगे देखिएगा, प्राथमिक स्तर पर यहां पर ध्यान से देखिए, प्राथमिक स्तर पर पढ़ाते समय आप हिंदी भाषा संबंधित किस पक्ष का सर्वाधिक बल देंगे? मैंने हमेशा जब भी पढ़ाया है तो भाषा प्रयोग की बात है, तो भाषा प्रयोग पे हम हमेशा बल देंगे। तो आंसर मिलेगा इसमें कौन सा भैया, जल्दी से बताइएगा। पहला नंबर, बोलो सही है?
बहुत बढ़िया, इसमें कौन सा मिलेगा हमें? ऑप्शन नंबर पहला मिलेगा। भाषा ज्ञान नहीं होगा, भाषा का प्रयोग, हम किस पर ज्यादा बल देंगे? भाषा के प्रयोग पर, अवसर पर बल देंगे। आपको कई बार पढ़ाया है मैंने, जब भी पेडागॉजी पढ़ाया है उसमें हमेशा बताया है कि भाषा के प्रयोग पर बल देंगे, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, मौखिक भाषा का आकलन डैश पर सर्वाधिक बल देता है। इसमें जल्दी से बताइएगा आप लोगों ने क्या उत्तर लगाया है 108 नंबर में। 108 में सही आंसर क्या लगाया है, जल्दी से सब लोग कमेंट करें। बहुत अच्छा, जल्दी से बताओ इसका उत्तर क्या हो जाएगा, जल्दी से 108 का आंसर क्या मिलेगा? आप लोगों ने क्या लगाया है इसमें? यहां पर उच्चारणगत शुद्धता है लगाया है या विचारों की क्रमबद्धता, इन दोनों में से आपने किसमें सही लगाया है, जल्दी से बताएं। बहुत तेजी से उत्तर आ रहे हैं। और कैसा रहा पेपर? बढ़िया, एकदम मजेदार। जल्दी से बताएं इन दोनों में से आप देखो, संस्कृत निष्ठ तो ऐसा हो ही नहीं सकता और धारा प्रवाह हो नहीं सकता, तो बचा कौन सा? दूसरा और तीसरा। तो इसमें से आपने सही किसमें लगाया जल्दी से बताइएगा सभी लोगों ने, जल्दी से। दो होगा, जल्दी से, दो और तीन में अभी कंफ्यूजन सब है ना, कि विचारों की क्रमबद्धता और उच्चारण की उच्चारणगत शुद्धता। तो जल्दी से बताइएगा इसमें से सही कौन सा है, जल्दी से। बहुत अच्छा, हाँ चलिए, तो इसमें मेरे अनुसार क्या है कि उच्चारणगत शुद्धता मेरे अनुसार यहां पर सही होना चाहिए। अब अगर इसमें किसी भी प्रकार से अगर अपडेट आता है या ऐसा मुझे लगता है हमारी टीम में और डिस्कस होगा, मेरे अनुसार तो ये सही होना चाहिए इसमें ऑप्शन नंबर दूसरा। अगर मुझे इसमें बिल्कुल भी अगर थोड़ा सा भी ऐसा लगता है कि और सुधार होगा तो मैं आपको अपडेट करूंगा, लेकिन अभी मैं इसी को मानता हूं, ठीक है। जैसा कि मैंने बताया है कि मैं भी यहाँ पे आपके सामने डायरेक्टली पेपर सॉल्व कर रहा हूं, ठीक है, क्योंकि मुझे अभी अभी जस्ट तुरंत पेपर मिला है तो मैं आपके सामने तुरंत पेपर सॉल्व कर रहा हूं। हम भाषा के माध्यम से, यहां पर ध्यान से देखिएगा, हम भाषा के माध्यम से डैश और डैश भी करते हैं। तो क्या क्या करते हैं आप लोगों ने इस पे क्या लगाया जल्दी से बताइएगा। मेरा पूरा पेपर सही है, बहुत अच्छा, होना भी यही चाहिए। ये पहला पेपर है, ठीक है। दूसरा मेरे अनुसार भी दूसरा सही है। जो लोग तीसरे पे जा रहे हैं वे लोग थोड़ा ध्यान देंगे, मैं भी एक बार कंफर्म कर लूंगा कि उसमें से सही कौन सा, लेकिन मेरे अनुसार भी दूसरा सही है। इसमें जल्दी से देखिए, हम भाषा के माध्यम से डैश और डैश भी करते हैं, सोचते हैं और महसूस करते हैं, सोचते हैं और विचार करते हैं, अनुभव और महसूस करते हैं, और चिंतन और विचरण करते हैं। तो आपको इनमें से कौन सा सही लग रहा है भैया? 109 में आपने क्या लगाया हुआ है जल्दी बताएंगे। इसमें क्या लगाया है, दूसरा या तीसरा? जल्दी से क्वेश्चन नंबर 9 में आपने क्या लगाया है, दूसरा या तीसरा लगाया है? जल्दी से। इसमें भी यहां पर ध्यान से देखेंगे तो यहां पर भी डाउटफुल वाले प्रश्न हैं, मतलब यहां पे डाउट हो सकता है। जैसे यूज कैसे करना है, जैसे यहां पर देखिए हम भाषा के माध्यम से सोचते और महसूस भी करते हैं, ये सही होगा। हम भाषा के माध्यम से सोचते और विचार, देखो सोचते विचार का लगभग लगभग एक ही बात होगी, तो ये तो हो नहीं सकता।
अनुभव और महसूस, हम भाषा के माध्यम से अनुभव करते हैं और महसूस, अनुभव और महसूस भी अपने आप में लगभग लगभग एक ही शब्द समझ में आ रहे हैं। चिंतन और विचरण, हम भाषा के माध्यम से चिंतन कर, चिंतन भी करते हैं और विचरण भी करते हैं। तो सही कौन सा मिला इसमें नौवे में, जल्दी से बताइएगा आपको कौन सा सही मिला इसमें। सोचते और विचारते हैं, जल्दी बताइएगा। यहां पर देखो इस क्वेश्चन को मैं भी यहां पर स्किप करूंगा इस वजह से क्योंकि मैं यहां पे गलत उत्तर नहीं देना चाहता आप लोगों को, ठीक है, इस वजह से मैं इसमें गलत उत्तर नहीं देना चाहता। आप लोग कमेंट करके बताइएगा कि इसका सटीक उत्तर क्या मिलेगा और मैं इसको आगे बताऊंगा, ठीक है। जैसा कि पेडागॉजी का सेक्शन है तो मैं नहीं चाहूंगा कि आप लोग को मैं गलत उत्तर बताऊं, लेकिन मेरे अनुसार यहां पर कौन सा सही हो जाना चाहिए था। यहां पर मेरे अनुसार मेरे अनुसार यहाँ पे मुझे चौथे और चौथे तीसरे में भी कंफ्यूजन लग रहा है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, 110 नंबर पर चलते हैं। हिंदी भाषा सीखने सिखाने का दायरा इतना बड़ा होना चाहिए कि, देखिए यहां पर फिर से भाषा प्रयोग की बात आ गई, ठीक है। यहां मैंने हमेशा कहा है जहां भी भाषा प्रयोग, देखो व्याकरण रटना रटना तो हो ही नहीं सकता, व्याकरण सीखना हो ही नहीं सकता, भाषा की परिभाषा से कोई लेना देना नहीं है। हमें मिला भाषा प्रयोग, इसमें कोई चिंतन की बात नहीं थी, यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी सही है, ठीक है। दसवें में उत्तर क्या मिल जाएगा, चार लगाया है मैंने। चौथा मेरे अनुसार भी चौथे और तीसरे में कुछ कंफ्यूजन लग रहा है, मैं इसको कंफर्म करूंगा आप लोगों के लिए, ठीक है। मैं गलत उत्तर नहीं देना चाहता, बचना चाह रहा हूं उस चीज से, इस वजह से थोड़ा सा बाद में दे दूंगा चलेगा, क्योंकि मैंने बताया मैं अभी तुरंत ही आप लोग के सामने पेपर सॉल्व कर रहा हूं, मुझे पहले से मेरे पास कोई Answerkey नहीं है, ये भी दिमाग में रखना आप लोग। मेरे पास, मैं यहाँ पर लाइव क्वेश्चन सॉल्व कर रहा हूँ, लाइव एकदम आप लोग के सामने, जिस तरीके से आपने परीक्षा में सॉल्व किया होगा। यहाँ देखिए, प्राथमिक स्तर पर भाषा सीखने सिखाने में बाल साहित्य किस तरीके से मदद करती है, वह बच्चों के लिए है क्या इसलिए, वह सरल होता है इसलिए, वह रंगीन चित्रों वाला होता है क्या इसलिए नहीं, वह भाषा की रंगतें प्रस्तुत करता है, ये ठीक है, वह भाषा की रंगतें प्रस्तुत करता है, यानी भाषा सिखाने के लिए वे क्या करता है, अलग अलग तरीके के एनिमेशंस होते हैं, इसमें चित्र होते हैं, अनेक प्रकार की चीजें होती हैं जिससे वे वहां पे प्रस्तुत करता है। इस वजह से हमें चौथा यहाँ पर सही मिलेगा ग्यारह नंबर में। आपका क्या कहना है, आप लोग भी कमेंट करते जाओ। देखो यहाँ पर आप लोगों को भी साथ साथ कमेंट करना है। और अगला देखिएगा बारह नंबर, तो बारह नंबर क्या कह रहा है जल्दी से देखें और उत्तर दीजिएगा जल्दी जल्दी सभी लोग। एक सौ बारह में क्या मिला जल्दी से बताएं। कक्षा में या कक्षा एक में लिखना कहां से प्रारंभ किया जाता है, जल्दी से बताइएगा। कक्षा एक में लिखना कहां से प्रारंभ किया जाता है, जल्दी से सोचो और बताओ। तो कक्षा एक में लिखना शुरू से, अक्षर लिखने से, चित्र बनाने से, वाक्य लिखने से। तो यहां पर सही क्या होगा जल्दी से बताएंगे। कक्षा एक में जल्दी से बताएंगे। कक्षा एक में यहां पर 112 नंबर में आपने क्या लगाया, बारह का, जल्दी से बताओगे। बारह में क्या लगाया है चित्र बनाने से, जल्दी से।
फास्ट, एकदम तेजी से कमेंट करना है सभी लोगों को। 112 में तीन, ठीक है, वेरी गुड। क्यों? क्योंकि जैसे हम लोग अगर किसी को क बनवाते हैं तो क बनाने के लिए बोलते हैं ना, एक से डंडा खींचो, एक गोला बनाओ, ऐसे पूंछ बना दो, एक फिर खड़ी पाई खींचो, तब जाके क बनता है। इस वजह से मेरे अनुसार चित्र बनाना ज्यादा सही हो जाना चाहिए। आगे देखिएगा तेरह नंबर, भाषा कौशलों के बारे में आप किस विचार से सहमत है? ये बहुत ही कहते हैं कि कई बार पूछा हुआ प्रश्न है, तो आप लोग जल्दी से इसको उत्तर दीजिएगा, ठीक है। तो भाषा कौशलों के बारे में आपका क्या विचार है? ये सभी एक साथ नहीं सीखे जाते, ये एक निश्चित क्रम में सीखे जाते हैं, ये एक दूसरे से अंतर संबंधित होते हैं, ये एक दूसरे को प्रभावित नहीं करते, ये एक दूसरे से अंतर संबंधित होते हैं या ये एक निश्चित क्रम में सीखे जाते हैं। देखो निश्चित क्रम की बात करेंगे तो निश्चित क्रम में सीखे ही जाते हैं। निश्चित क्रम में सबसे पहले क्या बात होती है? सुनने की, फिर बोलने की होती है, फिर पढ़ने की होती है, ठीक है, फिर लिखने की होती है। एल एस आर डब्ल्यू आपने ये सुना ही होगा, पहले सुनते हैं, फिर बोलते हैं, फिर लिखते हैं, फिर मतलब रीडिंग करते हैं, फिर राइटिंग करते हैं। इस प्रकार की जो क्रम होते हैं, तो इसमें आपने सही क्या लगाया है, लेकिन ये दोनों ऑप्शन सही हो सकते हैं। इस भाषा कौशल के बारे में ये भी सही है ऑप्शन और ये भी सही है, ध्यान से सुनना, दोनों चीज सही है, ठीक है, ये भी सही है, ये भी सही है, क्योंकि ये एक निश्चित क्रम में सीखे जाते हैं, ठीक है। एल एस आर डब्ल्यू भाषा कौशल, लेकिन यहां पर एक दूसरे के अंतर संबंधित भी हैं। अब यहां पर आयोग इसको सही क्या मानेगा, आप लोगों ने क्या लगाया जल्दी से बताइएगा। इसमें यहां पर इसका उत्तर मैक्सिमम लोग इसमें क्या मानते हैं उन पर निर्भर करता है, ठीक है, क्योंकि मैंने दोनों का कारण बता दिया, दूसरों के अंतर संबंधित भी हैं और निश्चित क्रम में सीखे जाते हैं, ये तो फैक्ट है, ठीक है। एल एस आर डब्ल्यू, इस वजह से यहां पर आप देखिएगा मेरे अनुसार सटीक आंसर दो होना चाहिए, मेरे अनुसार इसका सही आंसर दूसरा होना चाहिए, ठीक है। अब आगे आप लोग देखिएगा, चौथा नंबर देखिएगा, पाठ्य पुस्तकों में रचनाएं एक वातावरण निर्मित करती हैं। ध्यान से देखिए, पाठ्य पुस्तकें या पाठ्य पुस्तकों में जो रचनाएं हैं एक वातावरण निर्मित करती हैं और अभ्यास प्रश्न उन्हें जानने, उनसे गहराइयों उनसे गहराइयों से जुड़ने, यहाँ पे जुड़ने होना चाहिए या परखने होना चाहिए, जल्दी से बताइएगा, या गहराइयों से, तो यहां पर से प्रयोग हुआ है, गहराइयों से जुड़ने सही हो जाएगा या परखने, गहराइयों से परखने और व्यापक अनुभव स्तर से जुड़ने का मौका देती हैं। देखिए यहां पर सही कौन सा होना चाहिए, यहां पर हमें तीनों, यहां पर सभी ऑप्शंस को रख के देखते हैं। देखो यहां पर अभ्यास प्रश्न उन्हें जानने, परख, गहराइयों से परखने और अनुभव स्तर से जुड़ने का मौका देती है। तो यहां पर सही कौन सा मिला, जल्दी से देखिएगा।
पहला। चौदह नंबर में क्या मिला? पहला, ठीक है, यहाँ पे पहला सटीक मिल रहा है। आगे देखेंगे क्वेश्चन नंबर पंद्रह, आगे देखिए क्वेश्चन नंबर पंद्रह, स्किनर के अनुसार, अगला देखो पंद्रह, स्किनर के अनुसार, देखिए स्किनर का तो सिद्धांत ही, ये तो फैक्ट ही है कि स्किनर के अनुसार, जल्दी से देखिएगा, स्किनर के अनुसार भाषा अनुकरण के द्वारा सीखी जाती है, सही है। स्किनर ने डायरेक्टली दिया था, इनका सिद्धांत था भाषा अनुकरण के द्वारा सीखी जाती है। यहाँ पे आंसर क्या मिला हमें? ऑप्शन नंबर पहला, यहाँ पे भाषा अनुकरण के द्वारा सीखी जाती है, ये तो सटीक है। पंद्रह में हमें पहला नंबर उत्तर मिल गया। बोलो कोई डाउट इसमें? आगे चले, सोलह नंबर देखिएगा, प्राथमिक स्तर की पाठ्य पुस्तकों में दिए गए प्रश्नों को ध्यान से देखिए। यहां पर देखिए 116 की बात कर रहे हैं, यहाँ पे क्वेश्चन देखिए, ध्यान से क्वेश्चन देखिए। अगर तुम पापा की जगह होती, अगर तुम पापा की जगह होती तो ठेला कहां लगाती, ऐसा तुमने क्यों तय किया? यह प्रश्न किससे जुड़ा है? क्या ये परिवार की जानकारी से जुड़ा है, विभिन्न व्यवसाय से जुड़ा है, अनुभव की अभिव्यक्ति से जुड़ा है, चिंतन क्षमता से विस्तार से? तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पे चिंतन क्षमता की बात है। क्यों? क्योंकि उसकी इंटेलिजेंस चेक कर रहा है कि अगर तुम पापा की जगह होती, अगर मैं, अगर आप मेरी जगह होते तो क्या करते। तो वहां पे आपका चिंतन टेस्ट हो रहा है, ठीक है। यहाँ पर आंसर मिला हमें चौथे नंबर के साथ, इसमें हम चौथा नंबर लगा के जाएंगे। बोलो सही है यहाँ पे। चलो आगे देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न देखो भाई सत्रह नंबर, हिंदी भाषा का आकलन करते समय आप किस बिंदु को सर्वाधिक महत्व देंगे? हिंदी भाषा का आकलन करते समय आप सबसे ज्यादा किसको महत्व देंगे? व्याकरण सम्मत भाषा को, सहज अभिव्यक्ति, अलंकृत भाषा, भाषा की संरचना। यहाँ पे ये तीनों गलत हुए, सही मिला हमें सहज अभिव्यक्ति, ठीक है, कि हिंदी भाषा का आकलन करते समय सहज अभिव्यक्ति हमारी ज्यादा महत्वपूर्ण होगी। आंसर मिला हमें ऑप्शन नंबर तीसरे के साथ। आगे देखिए, आगे देखते हैं भाई, बहुत मजा आई है ना, मजा आ रहा है नहीं आ रहा है? अगला देखो, प्राथमिक स्तर पर पढ़ना सिखाने की शुरुआत करने के लिए आप किस सामग्री का सर्वाधिक प्रयोग या सबसे ज्यादा किस पर महत्व देंगे? किस सामग्री को सबसे ज्यादा महत्व देंगे? रोचक कहानियों को, अक्षर ज्ञान पर, वर्णमाला पर, शुद्ध उच्चारण पर। जल्दी से बताइएगा, अक्षर ज्ञान पर, वर्णमाला पर, शुद्ध उच्चारण पर या रोचक कहानियों पर? तो यहां पर सही उत्तर क्या होना चाहिए? मेरे अनुसार अक्षर ज्ञान होना चाहिए, ठीक है। सबसे पहले हम किस पर बल देंगे? अक्षर ज्ञान पर। आप लोग बताइएगा अठारह में आपने क्या किया है, जल्दी से। अठारह पर क्या कहा है, जल्दी से फास्ट सभी लोग बताएंगे। आपने अठारह को क्या कहा है, अठारह में आपने क्या कहा है, जल्दी से बताएंगे सभी लोग। बहुत बढ़िया, बहुत सही जा रहे हो सभी लोग, कंफर्म है। अठारह में पहला रोचक कहानियां या दूसरा, आपने क्या कहा है, आपके अनुसार क्या होना चाहिए, जल्दी से सोचो सोचो सोचो। अठारह में दूसरा, अक्षर ज्ञान या रोचक कहानियां, इन दोनों में से कोई एक होगा।
पहला, अच्छा आप में से मैक्सिमम लोग पहले कर रहे हैं। चौथा, चौथा शुद्ध उच्चारण क्यों भाई, चौथे पे क्यों जाओगे? प्राथमिक स्तर की बात करें शुद्ध उच्चारण पे सबसे पहले बल नहीं देते हैं, ठीक है। हाँ, अगर रोचक कहानियों पर अगर हम सबसे ज्यादा बल देंगे, देखिए रोचक कहानियां भी होती है, लेकिन यहाँ पे पूछा है सर्वाधिक महत्व। यहाँ पे जो प्रश्न बन रहा है ना, तो प्रश्न में ये पूछा है कि सबसे ज्यादा महत्व आप किस पे देंगे, सर्वाधिक महत्व की बात कर रहा है, ठीक। यहाँ पे पूछा है सबसे ज्यादा महत्व, चौथा नहीं हो सकता भाई, चौथा नहीं हो सकता। यहाँ पे मेरे अनुसार अक्षर ज्ञान होना चाहिए। अब इसमें अगर कोई अपडेट होता है तो मैं बताऊंगा आप लोग को, ठीक है। अगर यहां पर पहला सही होगा तो मैं आप लोग को बताऊंगा, दूसरा नहीं होगा। अच्छा चलो ठीक है, फिर इसको मैं इन दोनों पे मैं छोड़ता हूं, ठीक है। इनके अलावा इन तीनों पे तो नहीं जाएंगे, ये तीन, तीसरा चौथा नहीं हो सकता, इन्हीं दोनों में कंफ्यूजन होगा, ठीक है। मैं बता दूंगा आप लोगों को, शाम को जो क्लास आएगी उसमें मैं बता दूंगा कि इनमें से सही कौन सा है दोनों में। मेरे अनुसार ऑप्शन नंबर दूसरा सही होना चाहिए, आप लोग के अनुसार पहला। देख लेते हैं, क्योंकि देखो दोनों चीज सही है। यहां पर बात है कि सर्वाधिक महत्व हम किसको देंगे। इसमें देखो भाई, इसमें बताइएगा सही कौन सा, उन्नीस नंबर। सलमा पहली कक्षा में पढ़ती है, वह किताब शब्द को कतब लिखती है। सलमा को लिखने का तरीका कैसा है? लापरवाही है, अज्ञानता है, स्ववर्तनी है या नियंत्रित लेखन है? इसका सही क्या बनेगा? मैंने आप लोग को पहले ही बताया कि मेरे पास पेपर आया है, मेरे पास कोई Answerkey अभी करंट में नहीं है। मैंने पेपर देखा, यहाँ पे लाइव आप लोग के सामने डिस्कस कर रहा हूं, एकदम डायरेक्टली, मैं एकदम साफ साफ बता रहा हूं। मेरे पास, मैंने खुद यहाँ पर पेपर देखा और तुरंत मैं यहाँ पे सॉल्व करने की प्रयास कर रहा हूँ, सॉल्व करने के लिए यहाँ पर आया और आप लोग को उत्तर दिया। और मेरे अनुसार मैंने यहाँ पर लगभग लगभग सारे प्रश्नों के सही उत्तर दिए हैं, ठीक है। एक से दो क्वेश्चन ऐसे हैं जो अभी कंफ्यूजन में है, जो मैंने छोड़ रहा हूं। अभी दो क्वेश्चन शायद मैंने छोड़ा है ना, दो क्वेश्चन मैंने छोड़ा है जो कंफ्यूजन में है, यानी जिनमें से ये दोनों में से कोई एक हो सकता है, इस वजह से मैं उन दोनों को छोड़ा, ठीक है। चलिए, तो यहां पर 119 में क्या मिला, सबने दिया दूसरा, अज्ञानता। देखो वह किताब को कतब लिखती है, तो यहां पर आपने क्या बताया है, जल्दी से जल्दी से दूसरे उन्नीस में, उन्नीस में अज्ञानता है, लापरवाही है या नियंत्रित। देखो नियंत्रित लेखन तो उसका है नहीं, ठीक है, नियंत्रित लेखन उसका नहीं है। और उसके बाद लापरवाही, ये तो नहीं कहेंगे, लापरवाही तब होती है जब कोई चीज जानकारी में होती तो लापरवाही आती है। उसके बाद अज्ञानता, वह किताब को शब्द को कतब लिखती है, तो यहाँ पे अज्ञानता का कोई ज्यादा सेंस मुझे समझ में नहीं आ रहा है। यहाँ पे स्ववर्तनी का मतलब होता है जिसकी उसकी खुद की वर्तनी, यानी वह किताब को हमेशा कतब ही लिखती है, यानी उसके दिमाग में किताब जब भी बोलेंगे तो उसके दिमाग में ये वाली इमेज बनेगी। तो मेरे ख्याल से इसमें ऑप्शन नंबर चौथा सही होना, तीसरा सही होना चाहिए, ठीक है।
है ना। यहां पर कौन सा सही होना चाहिए? तीसरा सही होना चाहिए मेरे अनुसार। आप लोग क्या कहते हैं? या दूसरी, दूसरे मैं कोचिंग संस्थान और दूसरे चैनल्स का भी मैं देखूंगा कि उनके अनुसार यहाँ पर क्या सही मिलता है। मेरे अनुसार ऑप्शन नंबर तीसरा सही होना चाहिए। आइए 20 पे चलते हैं। सामाजिक अंतःक्रिया से भाषा सीखने का समर्थन डैश ने किया है। देखो सामाजिक अंतःक्रिया सोशल वाले, आपको मैंने बताया सामाजिक अंतःक्रिया किससे संबंधित है, ये जग जाहिर है, इसमें कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए किसी को, ठीक है। बिल्कुल, इनका नाम मुझे बड़ा अच्छा लगा, जय सिंह गौतम भावी शिक्षक, बहुत अच्छा नाम लिखा आपने, भावी शिक्षक, यानी आपने अपना टारगेट एकदम फिक्स कर लिया है कि एकदम मतलब टीचर बन के रहेंगे, भावी शिक्षक, बहुत अच्छा नाम लिखा आपने, बहुत बढ़िया। चलिए तो इसमें 120 में सही क्या मिला? जल्दी से, ये पढ़ाया गया भाई, ये तुरंत पढ़ाया गया है। सामाजिक अंतःक्रिया, ये तो डायरेक्टली मैंने आप लोग को पियाजे, वाइगोत्स्की, कोहलबर्ग के सिद्धांत जब बताया था तो उसमें बताया था जो वाइगोत्स्की हैं वे सामाजिक अंतःक्रिया वाले हैं, है ना। जब भी सामाजिक अंतःक्रिया की बात होगी वाइगोत्स्की का नाम लिया जाएगा। आंसर क्या मिलेगा इसमें? डी। जग जाहिर है, बहुत सरल सा प्रश्न है ये इसमें। अच्छा एक बात बताओ, सब लोग ध्यान से सुनो, यहाँ पर 30 प्रश्न हिंदी के थे, 30 में से 28 क्वेश्चन तो डायरेक्टली आंसर दे रहे हैं, डायरेक्टली बोल बोल के कि भैया मैं ही हूं। दो प्रश्नों में कंफ्यूजन वाला था जिसमें से ऑप्शंस हैं, उसमें कंफ्यूजन इस वजह से है क्योंकि उसमें यह बोला है कि आप सबसे ज्यादा महत्व किसको देंगे। जब सबसे ज्यादा महत्व की बात आती है तो मेरे अनुसार महत्व किसी और का हो सकता है, आपके अनुसार कुछ हो सकता है, आयोग के अनुसार कुछ और महत्व हो सकता है, ठीक है। तो ऐसे क्वेश्चन थोड़े से कंफ्यूजिंग होते हैं, इसमें गलत नहीं होता है, इसमें यह होता है कि सबसे ज्यादा सही किसको मानता है आयोग, ठीक है। तो यहां पे हम गलत किसी को नहीं कहेंगे, दोनों ऑप्शन में से किसी ऑप्शन को गलत नहीं कहेंगे। इसमें गलती यहां पे ये होगी कि आयोग किसको सही मानता है सबसे ज्यादा, क्योंकि सबसे ज्यादा महत्व वो क्या देता है, किसको देता है, यहां पर वो भी मैटर करता है, क्योंकि हर आदमी यहां पर अपने अनुसार अलग अलग महत्व देता है, ठीक है। तो 30 में से 28 नंबर तो डायरेक्टली आपको हिंदी में मिलना चाहिए था, बोलो 30 में से 28 मिलना चाहिए था। और बाकी आप लोगों में से बहुत सारे जो है, क्या है, हाँ आप में से बहुत सारे जो मित्र हैं हमारे, वे अभी अगला पेपर भी दे रहे होंगे, यानी जूनियर वाला, तो उसको भी मैं सॉल्व कराऊंगा। और साथ ही साथ अभी हमारी टीम आपके लिए अब शाम को मैंने हिंदी का सॉल्व करा दिया, बाल विकास का, पर्यावरण का, मैथ का, इनका धीरे धीरे करके मैं आपके लिए प्रोवाइड कराता चला जाऊंगा चैनल पे। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। 25 नंबर सही हुए हैं, चलिए बहुत बढ़िया। जो 2 नंबर थे उसको हटा देते हैं, इसमें से 25 नंबर आप अगर उसके अनुसार कह रहे हैं 25 है, चलिए ठीक है, बुरा नहीं है, लेकिन थोड़ा सा और ऊपर होना चाहिए था मेरे अनुसार, क्योंकि 15 में से 15 नंबर तो आपको सीधा सीधा किसमें मिल जाता है, पैसेज में। 15 में से 15 आपका पैसेज पूरा मिलना चाहिए था, ठीक है। चलिए बाकी पेपर बहुत मजेदार था, मैं भी कोई अभी भी पेपर देखा, बड़ा ही सरल टाइप का पेपर है, पेपर देखने में बड़ा मजेदार लगा। और मैं एकदम मैं बता रहा हूं कि मैं एकदम लाइव सॉल्व किया आप लोग के सामने, ठीक है। हाँ ऐसा कुछ नहीं था कि मेरे पास पहले से Answerkey थी या, क्योंकि भाई पहले से हो भी नहीं सकती, क्योंकि पेपर तो मुझे भी ताजा ताजा मिला है ना। और बाकी मजा आई है ना, मजा आ गया। चलो पेपर बहुत सरल था, मजा आया और अच्छा पेपर था। कहने का मतलब बहुत ज्यादा कठिन नहीं था, बहुत ज्यादा सरल नहीं था, एवरेज पेपर था। ये नहीं कह सकते अरे बाप रे बहुत कठिन पेपर आ गया, क्या पूछ लिया, पढ़ा ही नहीं था, ऐसा कुछ नहीं हुआ। बहुत सरल सरल प्रश्न देख रहे हो, डायरेक्टली प्रश्न आया है, जो पढ़ाया था उसी में से डायरेक्टली प्रश्न आ गया, जो पढ़ाया था उसी में से, ठीक है। टेट की क्लास कल से 1 फरवरी से मैं बता रहा हूं, यूपी टेट और सुपर टेट की क्लास कंटिन्यू हो जाएगी, ठीक है। सुपर टेट और यूपी टेट की क्लास कल से कंटिन्यू हो जाएगी। सब लोग अच्छे से पढ़ें और अगला पेपर जिसका है उनको बहुत बहुत शुभकामनाएं। अच्छे से पेपर दे के आइएगा, एकदम दिमाग एकदम फ्रेश करके जाइए। पेपर बड़ा जबरदस्त आ रहा है, मजे से पेपर दीजिए। दोनों पेपर के साथ मिलेंगे हम लोग अब अगली क्लास में, तब तक के लिए।